हिमाचर परदेश के सिमला में शिव मंदिर हासे का आज तीसरा दिन है और लगातार तीसरे दिन NDRF, आर्मी और SDRF की तरप से राहत और बचाव अभियान जारी है रेस्क्यू अपरेशन करते हुए NDRF के जवानों को आप देख सकते हैं मशीन से लगातार पिछले 3 दिन से मल्बे को हटाया जा रहा है मंदिर के उपपर जो मल्बा था उसे Hटाया गिया है जो हमें बताया गिया उसके मताबिक मंदिर का उपरी हिस्सा जो है मल्बे के साथ बह गया और नीचले हिस्से तक पहुँचने में इंडी आरेफ के लोग काम्याब हुए आप देख सकते हैं मशीन के पास मंदिर की दिवारे दिख रहे होंगी दूसरी तरफ मलबे से आपको अंदाजा लग सकता है कि कितना भयानक दर्दनाक रहा होगा वो पल जब यह हाथसा हुआ था नीचे इंडी आरेफ के अधिकारी है और दूसरी तरफ दो से तीन किलोमीटर नीचे तक जो पेड़ों के बीच में रास्ता दिख रहा है परवतिय नदी जैसी आकरीती आपको दिख रहे हैं दो से तीन किलोमीटर तक आगे मलबा गया है और उसमें भी कई लोगों की जिंदगियां बह गई हैं देख सकते हैं नीचले हिस्से को आपको दिखा रहे हैं बार बार करीब तीन से चार किलोमीटर तक ये पूरा का पूरा मलबा बिखरा पड़ा है परवतिय नदी की जो आकरीती होती है उस आकरीती जैसे शकल यहां बनी हुई है और इस मलबे को उपर देखें उपर से मलबा आया हमारे कै नीचे एक ब्रिज था पत्थर का वो खिसा गया और उपर 500 मीटर उपर से मलबा आता है और मंदिर को पूरा का पूरा बहा कर लेकर चला जाता है अब तक 13 लोगों के पार्थियू शरीर को यहां से निकाला गया मलबे के अंदर से कोई चमतकार ही दूसरे जीवन को यहां स बना हुआ था सडक थी लेकिन यह सडक कट गई है उपर में एक रेलवे ट्रैक कट गया जो हमने आपको दिखाया और उसके उपर भी दो सडक कट गई है यानि तीन सडको को काट कर पूरा का पूरा मलबा आगे तीन किलोमीटर तक लोगों को ले गया है मलबे को बहा कर ले गया पानी और जो मिट्टी था इसके अलावा एक रेलवे ट्रैक को नुकसान पहुंचा है तो लगातार तीसरा दिन रेस्क्यू ऑपरेशन का और इस उम्मीद में कि कोई न कोई जीवन यहां से निकले कैमरा परसंड दिनेश देहडी के साथ नीरज कुमार न्यूज एट इंडिया शिमला